Good morning students, welcome to Takshila Learning. तो आज की हमारी इस वीडियो में हम बायोलॉजी का एक टॉपिक डिस्कस करेंगे जो कि है endocrine system. तो endocrine system बेसिकली हमारे endocrine glands से बना हुआ होता है, यानी कि जो कि hormones रिलीज करते हैं डायरेक्टली हमारी ब्लड स्ट्रीम में। तो hormones जो कि हमारी बॉडी की ग्रोथ के लिए, डेवलपमेंट के लिए या फिर मेटाबॉलिज्म के लिए रिलीज होते हैं, तो वो होते हैं हमारे endocrine glands. And endocrine glands मिलके बनाते हैं हमारा endocrine system. तो आज के इस वीडियो में हम वेरियस ग्लैंड्स पढ़ेंगे, उनके क्या क्या फंक्शंस होते हैं एंड कौन कौन से वो hormones सिक्रीट करते हैं। तो चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं आज की। तो सबसे पहले will start with general introduction कि endocrine system बेसिकली होता क्या है। तो the endocrine system comprises a collection of glands in the head, neck and trunk. तो एंडोक्राइन, एंडो यानी कि जो अंडर होते हैं, इंटरनल होते हैं। तो endocrine system बेसिकली एक कलेक्शन ऑफ ग्लैंड्स से बना हुआ है। ग्लैंड्स कहाँ की? एंडोक्राइन वाले, जो कि हमारे हेड में, हमारी नेक में एंड ट्रंक में जो है वो सिचुएटेड हैं। That secrete hormones and regulate metabolism, growth and development. तो बेसिकली endocrine glands करते क्या हैं? They secrete hormones. अब hormones क्या होते हैं? तो सबसे पहले मैं यही बता देती हूँ कि hormones होते क्या हैं। hormones बेसिकली एक सब्सटेंस होता है जो कि डायरेक्टली हमारी ब्लड स्ट्रीम में रिलीज किया जाता है या फिर कहीं और भी डक्ट में भी किया जा सकता है। तो बेसिकली hormones एक सब्सटेंस होते हैं जो कि एक ऑर्गन रिलीज करता है। क्यों करता है? एक पर्टिकुलर फंक्शन के लिए, एंड वो फंक्शन उसके कहीं और ऑर्गन में जाके परफॉर्म करना होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर सिंपल एग्जाम्पल में सबसे लूं तो हमारा ग्रोथ हार्मोन। हम छोटे होते हैं, छोटे से हम बड़े बड़े बड़े, हमारी बॉडी की जो है वो टोटल ग्रोथ होती रहती है। तो वो ग्रोथ के लिए कौन सा क्या रिस्पॉन्सिबल है? तो हमारी बॉडी में hormones रिस्पॉन्सिबल है। एंड आपने देखा होगा कि कुछ लोगों की हाइट छोटी भी रह जाती है एंड कुछ लोग बहुत लंबे हो जाते हैं। रीजन hormones. तो ग्रोथ हार्मोन जिसमें ज्यादा सिक्रीट हो गया उसकी ग्रोथ लंबी हो गई, उसकी हाइट लंबी हो गई, एंड जिसमें ग्रोथ हार्मोन जो है वो कम रह गया उसकी हाइट जो है वो छोटी रह जाती है। तो hormones बेसिकली कुछ नहीं है, they are the substance जो कि एक ऑर्गन सिक्रीट करता है ताकि दूसरे ऑर्गन पे जाके वो वर्क कर सके। तो बेसिकली ये हमारे बॉडी के मेटाबॉलिज्म को रेगुलेट करने के लिए, मेटाबॉलिज्म यानी कि जो भी हमारी बॉडी में केमिकल फॉर्मूले, केमिकल रिएक्शंस जो भी होते हैं, केमिकल ब्रेकडाउन हो रहा है फूड का, हम रिस्पायर कर रहे हैं, ब्रीथ कर रहे हैं, हमारा हार्ट जो है वो बीट कर रहा है, तो ये इस पूरी बॉडी का जो भी हमारे बॉडी में केमिकल रिएक्शंस हो रहे हैं, मेटाबॉलिज्म है, उसको रेगुलेट करते हैं। साथ ही साथ हमारी बॉडी की ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ये भी हमारे hormones पे ही डिपेंड करती है, यानी कि इनडायरेक्टली हमारे endocrine system पे ही डिपेंड करती है। Then endocrine glands are ductless glands which secrete hormones directly in the blood stream. तो बेसिकली जो हमारा ग्लैंड्स होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, एक होता है एंडोक्राइन और एक होता है एक्सोक्राइन। एंड नाम से जैसे सजेस्ट हो रहा है, एंडोक्राइन यानी कि जो हमारे इंटरनल है, एक्सोक्राइन यानी कि वो एक्सटर्नल है, लेकिन इतना भी नहीं है कि हमारी बॉडी के कहीं बाहर है। ऑब्वियसली हमारी बॉडी का ही पार्ट है, लेकिन एज कंपेयर टू एंडोक्राइन वो इनका जो फंक्शन है वो थोड़ा डिफरेंट है। कैसे? endocrine glands की सबसे पहले मैं बात करूं तो endocrine glands जो हमारे होते हैं वो डक्टलेस ग्लैंड्स होते हैं। डक्टलेस यानी कि इनकी कोई डक्ट नहीं होती है, यानी कि कोई पैसेज नहीं है। अब जैसे कि किसी भी चीज को फ्लो करना है उसके लिए एक पैसेज की जरूरत होती है, तो वहां endocrine glands जो सिक्रीट करते हैं hormones उसमें कोई डक्ट की जरूरत नहीं होती है, कोई पैसेज की जरूरत नहीं होती है। क्यों? क्योंकि ये डायरेक्टली ब्लड स्ट्रीम में हमारी hormones को सिक्रीट करते हैं। अब ब्लड स्ट्रीम में क्या फायदा है? ब्लड स्ट्रीम का ये फायदा है कि ब्लड का हमारा लिक्विड है, फ्लो इजीली हो जाता है, बहुत ही कम टाइम में वो हमारी हर एक सेल तक पहुंच जाता है, बॉडी के हर एक पार्ट तक पहुंच जाता है। तो बेसिकली endocrine glands वो होते हैं जो डक्टलेस ग्लैंड्स होते हैं, यानी कि जो hormones सिक्रीट करते हैं डायरेक्टली हमारे ब्लड स्ट्रीम में। तो एग्जाम्पल कौन कौन से, जैसे कि हो गया हमारा thyroid gland, pituitary gland, तो ये जो ग्लैंड्स हैं ये हमारे endocrine glands हैं। Then next है हमारे Exocrine glands. तो there are also exocrine glands that have ducts. तो बेसिकली इनके पास क्या होती है, डक्ट्स होती है, यानी कि एक पैसेज होता है, एक इनके पास एक पर्टिकुलर डक्ट होती है जिसमें ये अपने hormones को रिलीज करते हैं। वहां से फिर वो जिस टारगेट ऑर्गन तक जाना होता है वहां पे फिर जाके वो उसको टारगेट करते हैं। तो डक्ट होती है which secretes its product into a tube. तो एक ट्यूब लाइक में ये यानी कि डक्ट में अपना जो भी hormones हैं वो सिक्रीट करती हैं। एग्जाम्पल अगर मैं लूं एक्सोक्राइन ग्लैंड का तो हो गया हमारा सलाइवरी ग्लैंड, जो कि secretes saliva into the salivary duct. तो एग्जाम्पल अब आप यहाँ पे दोनों को कंपेयर करो, एक है हमारा सलाइवरी ग्लैंड यानी कि जो हमारी टंग में होता है, हमारे माउथ में होता है। तो हमारे माउथ में सलाइवा जो रिलीज होता है वो कहाँ होता है, हमारे माउथ के अंदर ही होता है, यानी कि एक डक्ट में होता है, एक ट्यूब में होता है, फिर वो हमारे फूड पाइप के थ्रू जो है हमारे स्टमक तक जाता है। तो ये हो गया एक्सोक्राइन ग्लैंड जिसने कि डक्ट में रिलीज किया अपने हार्मोन को।
तो बेसिकली जो भी सिक्रीशन है, सिक्रीशन सिर्फ hormones नहीं, अदर भी सिक्रीशंस है। सलाइवा बेसिकली एक हार्मोन नहीं है, लेकिन एक सिक्रीशन है सलाइवरी ग्लैंड की। तो बेसिकली ये एंजाइम सिक्रीट कर रहा है। तो कोई भी ऐसे सिक्रीशन है अगर वो डक्ट में हो रही है तो वो होता है हमारा एक्सोक्राइन ग्लैंड, और अगर वो डायरेक्टली ब्लड स्ट्रीम में जाके उसको सिक्रीट कर रहे हैं, जो भी उनको सिक्रीट करना है वो होते हैं हमारे एंडोक्राइन। तो जैसे सलाइवरी अमाइलेज है जो वो हमारे माउथ में रिलीज होता है, लेकिन अगर आप टीयर्स की बात करो तो क्या टीयर्स एक डक्ट में रिलीज होते हैं? नहीं, वो डायरेक्टली कहाँ रिलीज होते हैं? हमारे आई के सरफेस पे। तो ये दोनों यहाँ पे डिफरेंस है, एंडोक्राइन एंड एक्सोक्राइन। Now अब हम वेरियस ग्लैंड्स देखेंगे, कौन से एंडोक्राइन। तो वेरियस endocrine glands कौन कौन से वो hormones रिलीज करते हैं एंड कौन कौन सा फिर वो फंक्शन परफॉर्म करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे हमारे pituitary gland की। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं बोलूं तो इम्पोर्टेंट यहाँ पे जो है, जो याद रखना है, जो एग्जाम में जिससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो है कि ग्लैंड कहाँ पे लोकेट है, या फिर पूछा जा सकता है कौन कौन से hormones रिलीज करता है, या फिर पूछा जा सकता है कि इसका मेन फंक्शन क्या है। तो ये सारे पॉइंट्स हमें इसमें स्टडी करते हुए चलना है। तो pituitary gland it lies just below the brain. तो हमारे ब्रेन के जस्ट बिलो जो है ये लाई करता है। ज्यादातर जितने भी हमारे endocrine glands है ना, वो ज्यादातर या तो हमारे हेड में है, या तो फिर हमारे नेक में है, या फिर हमारे यहाँ वाले पार्ट में है। तो यानी कि सिर्फ हमारा अपर पार्ट है जहां पे हमारे जितने भी ग्लैंड्स हैं वो लोकेट करते हैं। तो pituitary gland बेसिकली हमारे ब्रेन के जस्ट बिलो जो है ये लोकेट करता है। It is called the master gland as its hormones activate several other glands. तो pituitary gland को मास्टर ग्लैंड भी बोला जाता है। तो ये यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि मास्टर ग्लैंड कौन सा है, तो मास्टर ग्लैंड है हमारा pituitary gland. मास्टर ग्लैंड क्यों है? क्योंकि ये क्या है, एक्टिवेट करता है और भी ग्लैंड्स को कि वो अपनी जो सिक्रीशन है वो सिक्रीट करे। Then pituitary hormones कौन कौन से सिक्रीट करता है, तो इंपॉर्टेंट है। पिट्यूटरी का बेसिक जो फंक्शन है यहाँ पे वो ग्रोथ से रिलेटेड है, यानी कि हमारी बॉडी की ग्रोथ जो भी है, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, उसके लिए pituitary gland जो hormones रिलीज करता है वो रिस्पॉन्सिबल है। तो वो कौन कौन से हार्मोन है, अलग अलग हमारे डेवलपमेंट के लिए, अलग अलग ग्रोथ के लिए अलग अलग हार्मोन रिस्पॉन्सिबल है। तो जैसे कि सबसे पहला इसमें TSH, TSH is thyroid stimulating hormone. तो यहाँ पे नाम से सजेस्ट हो रहा है थायराइड स्टिमुलेटिंग, यानी कि thyroid gland को क्या है, एक्टिवेट करता है, थायराइड को स्टिमुलेट करता है। तो ये जो हार्मोन है TSH, ये बेसिकली एक और ग्लैंड है thyroid gland, उसको एक्टिवेट कर देता है। तो जैसा अभी अब ऊपर वाली लाइन में हमने पढ़ा था कि मास्टर ग्लैंड है, इसको मास्टर ग्लैंड इसीलिए ही बोलते हैं क्योंकि ये अदर ग्लैंड्स को एक्टिवेट कर देता है कि उन्हें जो सिक्रीट करना है वो अपनी सिक्रीशंस परफॉर्म करें। तो थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन यानी कि TSH।
Thyroid gland को एक्टिवेट करने के लिए। Then next है हमारा ग्रोथ hormones. तो हमारी बॉडी की ग्रोथ के लिए, तो ग्रोथ के लिए बेसिकली ये हार्मोन ही रिस्पॉन्सिबल है। जैसे मैंने अभी बोला कि किसी की हाइट कम होती है, किसी की हाइट ज्यादा होती है, कोई दिखने में बहुत जायंट होता है, कोई बहुत ही पतला दुबला पतला सा होता है। तो क्यों, रीजन क्या है? तो hormones ही रिस्पॉन्सिबल है इन सब फीचर्स के लिए। तो ग्रोथ हार्मोन जिसमें ठीक तरीके से रिलीज हो जाते हैं, सिक्रीट हो जाते हैं, उनकी ग्रोथ बहुत अच्छी होती है, एंड जिसमें ये थोड़ा कम रह जाता है उनकी ग्रोथ जो है वो कम रह जाती है। Then next है हमारा FSH यानी कि हमारा फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। तो ये बेसिकली हमारी प्यूबर्टल मैच्योरेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन FSH जो कि हमारे में प्यूबर्टी आती है, यानी कि जो हमारी टीनेज आती है, एक एज होती है जब हमारी हाइट बढ़ती है, हमारी बॉडी की ग्रोथ होती है, ठीक है। एक मतलब ऐसा तो नहीं है कि लाइफ टाइम आपकी हाइट बढ़ती ही चली जाएगी। सोचो अगर ऐसा होता तो लोग कितने लंबे लंबे होते, लेकिन अब ऐसा भी नहीं है कि बॉडी की ग्रोथ रुक जाती है। कभी आपने देखा है कि जो एक टाइम के बाद बढ़ गया वो उतना ही रह गया, ना वो मोटा हुआ ना वो पतला हुआ? नहीं, ऐसा भी नहीं होता। यानी कि हमारी बॉडी जो है जब तक हम मर नहीं जाते तब तक ग्रोथ इसमें चलती रहती है। तो पहले जब हम छोटे होते हैं तब कौन सी ग्रोथ होती है हमारी, तब हमारी हाइट बढ़ती रहती है। Then फिर एक स्टेज तक जाने के बाद जितनी हाइट हमें चाहिए उतनी रीच करने के बाद हमारे में प्यूबर्टी आती है, यानी कि टीनेज आती है। उस टीनेज में क्या है, फिर हमारी बॉडी के जो फीचर्स हैं उनकी ग्रोथ स्टार्ट होती है, ना कि हमारी हाइट की। तो मैचुरेशन से रिलेटेड जो ग्रोथ है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है हमारा फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन यानी कि FSH। तो यहाँ पे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से यही इंपॉर्टेंट है, आपको ये याद रखना है कि कौन सा हार्मोन किस टारगेट पे वर्क कर रहा है, क्या उसका टारगेट ऑर्गन है, कौन सा हार्मोन रिलीज कर रहा है, कौन सा ग्लैंड कर रहा है, कहाँ लोकेटेड है। इस चैप्टर में से क्वेश्चंस ज्यादातर इसी तरीके से पूछे जाते हैं एंड डायरेक्ट ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं। तो ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। Then है हमारा LH यानी कि ल्यूटनाइजिंग हार्मोन। तो ल्यूटनाइजिंग हार्मोन क्या होता है, बेसिकली हमारे रिप्रोडक्टिव सिस्टम के लिए होता है। तो मेल्स हो या फीमेल्स हो, ये hormones सब में ही रिलीज होते हैं। ऐसा नहीं है कि FSH है तो वो सिर्फ फीमेल्स में होगा या फिर सिर्फ मेल्स में होगा, नहीं, क्योंकि बॉडी की ग्रोथ मेल्स में भी प्यूबर्टी के बाद जो है अलग टाइप की ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है, तो उन सभी की ग्रोथ के लिए बेसिकली ये है। तो FSH जैसे हो गया, LH यानी कि ल्यूटनाइजिंग हार्मोन, ये फिर रिप्रोडक्टिव जो हमारा सिस्टम है उसकी ग्रोथ करता है। Then ADH यानी कि एंटी Anti diuretic hormone. तो ये क्या करता है, ये हमारी बॉडी में वाटर को बैलेंस करता है एंड हमारे ब्लड के प्रेशर को भी मेंटेन करता है। तो इम्पोर्टेंट है ये भी यहाँ पे वाटर बैलेंस के लिए एंड ब्लड प्रेशर को मेंटेन करने के लिए, यानी कि ब्लड किस तरीके से फ्लो हो रहा है, क्या उसका प्रेशर है, वो यहाँ पे इस पे डिपेंड करता है। किस पे? ADH, anti diuretic hormone. Then next है हमारा ऑक्सीटोसिन। ऑक्सीटोसिन बेसिकली ये फीमेल्स में होता है यूट्रीन कॉन्ट्रैक्शन के लिए एंड प्रोलैक्टिन होता है यहाँ पे मिल्क प्रोडक्शन के लिए। तो बेसिकली प्रेगनेंसी के ड्यूरिंग या आफ्टर प्रेगनेंसी जो है ये रिलीज होते हैं फीमेल्स के लिए, बेसिकली ये रिस्पॉन्सिबल है। तो प्रेगनेंसी के ड्यूरिंग या फिर उसके बाद ये रिलीज होते हैं ऑक्सीटोसिन जो कि यूट्रीन को कंट्रैक्ट करता है, ठीक है, और फिर जो हमारा प्रोलैक्टिन है वो यहाँ पे मिल्क प्रोडक्शन करता है। तो दोनों ही यहाँ पे प्रेगनेंसी से रिलेटेड है एंड फीमेल्स में रिलीज होते हैं। तो ये था हमारा pituitary gland जो कि हमारे ग्रोथ से रिलेटेड है। आपको ये याद रखना है, ग्रोथ से रिलेटेड हमारे जितने भी hormones हैं वो pituitary gland ही सिक्रीट करता है। इसी के साथ साथ ये कुछ अदर ग्लैंड्स भी हैं, जैसे thyroid gland हो गया, उनको एक्टिवेट भी करता है एंड ये इसको जो एक्टिवेट करता है, मेंटेन करता है, वो है हमारा हाइपोथैलेमस। तो हमारे ब्रेन में ही ये लोकेटेड है हाइपोथैलेमस, ये बेसिकली इसको मेंटेन करता है। Then next है हमारा thyroid gland. बहुत बार सुना होगा आपने नाम thyroid का, कि किसी को थायराइड हो गया है। thyroid gland का नाम ज्यादातर सबने सुना ही होता है। तो thyroid gland वही ग्लैंड है जिसके बारे में आप सोच रहे हो। तो it is attached to wind pipe. ये बेसिकली हमारी नेक में, हमारे विंड पाइप से अटैच होता है। तो इसकी जो लोकेशन है वो हमारी नेक में है। And it controls the metabolism rate of carbohydrate, fats and proteins. तो metabolism यानी कि breakdown, तो chemical breakdown होता है जो carbohydrates का, fats का and proteins का, तो जो भी हम खाते हैं वो breakdown होता है। तो इस metabolism को जो control करता है, maintain करता है, वो होता है हमारा thyroid gland. तो ये कुछ hormones secrete करता है जिसकी वजह से metabolism rate जो है हमारी बॉडी का ठीक ठाक रहता है। तो आपने देखा होगा कि किसी को थायराइड हो गया तो उसमें हम यही बोलते हैं कि thyroid gland जो है इनका वो प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं कर रहा। तो किसी का वेट जो है वो बढ़ता चला जाता है, किसी का वेट जो है वो घटता चला जाता है। तो thyroid gland इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। एंड इसका एक और मेन फंक्शन है, तो it is one of the largest endocrine gland. तो ये यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि हमारे जितने भी endocrine glands हैं उसमें सबसे ज्यादा लार्जेस्ट जो है वो हमारा thyroid gland है।
एंड जैसे कि मैं भी कह रही थी कि एक और इसकी जो डिजीज है वो कॉज करता है, तो इसकी डेफिशिएंसी से यानी कि कमी से क्या गोइटर एक डिजीज है नेक की, यानी कि नेक जो है एकदम से फूल जाती है, स्वॉलन हो जाती है, तो उसको हम बोलते हैं गोइटर। तो वो गोइटर जो है वो भी कॉज करता है हमारा thyroid gland. किसकी डेफिशिएंसी से? ये बेसिकली हमारी thyroid gland की डेफिशिएंसी से होता है। एंड मेन जो इसकी डेफिशिएंसी है वो तो आयोडीन की है। तो आयोडीन जो कि हमारे सॉल्ट में कंटेन होता है, तो आयोडीन से रिलेटेड जो वर्क है वो भी हमारा thyroid gland देखता है। तो अगर हमारी बॉडी को आयोडीन जो है वो प्रॉपर तरीके से नहीं मिलता तो जो हमारे नेक का पार्ट है वो एकदम से फूल जाता है। इस डिजीज को हम बोलते हैं गोइटर। तो enlargement of the thyroid gland और नेक, यानी कि हमारे thyroid gland की जो है इनलार्जमेंट हो जाती है। Then it secretes two hormones that are thyroxine, जो कि uptake of iodine, and calcitonin यानी कि अपटेक ऑफ कैल्शियम। तो जैसे मैंने अभी बोला कि आयोडीन यहाँ पे मेन रिस्पॉन्सिबल है कि thyroid gland हमारा प्रॉपर तरीके से वर्क करे। तो ये एक हार्मोन रिलीज करता है थायरोक्सिन, जो जिसका कि काम क्या है, आयोडीन को अपटेक करना। तो आयोडीन की कमी से यानी कि जो हम सॉल्ट खाते हैं उसकी कमी से हमें गोइटर हो जाता है। तो ये भी मतलब नहीं है कि हम नमक बहुत ज्यादा खाने लग जाएं, नहीं, नमक हमारी बोन्स के लिए ज्यादा अच्छा नहीं होता। बोलते हैं कि ज्यादा नमक खाने से हड्डियां भी गल जाती हैं। तो एक लिमिट में हमें नमक खाना चाहिए, लेकिन नमक खाना बहुत जरूरी है। बल्कि ऐसा भी कई बार बोला गया है कि अगर छोटे बच्चे होते हैं उनको अगर कुछ उनके मतलब स्टार्टिंग पीरियड में अगर कुछ सालों तक आप नमक ना दो तो उनकी बॉडी जो है, उनका ब्लड जो है वो पॉइजनस हो जाता है। तो हमारे लिए सॉल्ट जरूरी है, लेकिन एक्सेस कुछ भी जरूरी नहीं है, तो एक लिमिट में यहाँ पे जरूरी है। तो थायरोक्सिन हार्मोन है जो कि आयोडीन के अपटेक के लिए रिस्पॉन्सिबल है, वैसे ही कैल्सिटोनिन है जो कि कैल्शियम के अपटेक के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो कैल्शियम का अपटेक भी जरूरी है ताकि वो हमारी बोन्स तक जाए और हमारी बोन्स को स्ट्रॉन्ग करे, तो वो काम करता है यहाँ पे कैल्सिटोनिन जो कि रिलीज करता है हमारा thyroid gland. तो डिजीजेस इससे, अगर इसका जो thyroid gland है ये ओवर सिक्रीट हो जाता है, यानी कि इसके जो hormones हैं अगर ओवर सिक्रीशन हो जाते हैं तो क्या है, हमारी बॉडी का जो मेटाबॉलिज्म रेट है वो एकदम से इंक्रीज हो जाता है। एंड बॉडी का मेटाबॉलिज्म अगर इंक्रीज होगा तो क्या है, बॉडी का जो वेट है वो लूज होना स्टार्ट हो जाएगा। तो जैसे मैंने भी बोला कि कुछ लोग आप देखोगे कि बहुत पतले होते हैं, वो पतले क्यों होते हैं? क्योंकि उनकी बॉडी का मेटाबॉलिज्म जो है वो बहुत अच्छा होता है, यानी कि वो जितना जो भी खा ले उनको तभी हजम हो जाता है। तो क्योंकि उनकी बॉडी का मेटाबॉलिज्म रेट थोड़ा हाई है, तो अगर ओवर हो जाता है thyroid gland के hormones, तो इस टाइम पे मेटाबॉलिज्म इंक्रीज हो जाता है, वेट लूज होना यहाँ पे स्टार्ट हो जाता है एंड ब्लड प्रेशर भी जो है वो इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाता है। एंड वहीं अगर लो होता है, यानी कि जो सिक्रीशंस हैं वो लोअर रेट पे सिक्रीट हो रहे हैं, तो यहाँ पे जो कि मैंने भी बताया आपको गोइटर, ये डिजीज है, यानी कि thyroid gland यहाँ पे इनलार्ज हो जाता है, तो गोइटर ये जो इसके लोअर की वजह से होती है कि इसके जो hormones हैं वो लो सिक्रीशन कर रहे हैं। तो ये था हमारा thyroid gland. नेक्स्ट है हमारा पैराथायरॉइड ग्लैंड। तो थायराइड से ही रिलेटेड है लेकिन थायराइड नहीं है, it is parathyroid gland. It is located in the thyroid gland. तो हमारे thyroid gland में ही ये लोकेट करता है, इसलिए इसका नाम है पैराथायरॉइड। लेकिन दोनों के फंक्शंस यहाँ पे डिफरेंट हैं। चलिए नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं। तो पैराथायरॉइड ग्लैंड का जो मेन फंक्शन है, it helps in bone metabolism and also regulates calcium and phosphate level in the blood. तो हमारी बोन के मेटाबॉलिज्म को, थायराइड हमारी पूरी बॉडी के मेटाबॉलिज्म को देख रहा था जो कि कार्बोहाइड्रेट, फैट एंड प्रोटीन से रिलेटेड था, लेकिन पैराथायरॉइड जो ग्लैंड है वो हमारी बोन के मेटाबॉलिज्म को देख रहा है, साथ ही साथ क्या रेगुलेट कर रहा है यहाँ पे, तो कैल्शियम और फॉस्फेट के लेवल को हमारे ब्लड में। तो ब्लड जो कि ब्लड स्ट्रीम है वो हर एक सेल तक लेकर जाती है, जितने भी न्यूट्रिएंट्स हैं, मिनरल्स हैं एंड hormones हैं, तो उसमें जो कैल्शियम और फॉस्फेट का लेवल है वो भी एक लिमिट तक ही होता है। तो उस लेवल को मेंटेन करना, रेगुलेट करना यहाँ पे हमारे पैराथायरॉइड ग्लैंड का काम है। हार्मोन कौन सा ये रिलीज करता है, तो it releases parathormone. Then next gland है हमारा एडर्नल ग्लैंड। तो एडर्नल ग्लैंड ये भी इंपॉर्टेंट एक ग्लैंड है। तो इसकी जो लोकेशन है it lies just above the kidney. तो हमारी जो किडनी है, किडनी के जस्ट अबव जो है हमारा ये ग्लैंड वहां पे लोकेट करता है। It is also called gland of emergency. तो जैसा मैंने बोला कि इंपॉर्टेंट ग्लैंड है ये, तो रीजन इसका जरूर कुछ होगा। रीजन इसका यही है कि ये हमारा इमरजेंसी ग्लैंड है, यानी कि जब भी हमारी बॉडी को एकदम से कोई ऐसी सिचुएशन आ जाती है जहां हमें इमरजेंसी है, अर्जेंसी है। एग्जाम्पल अगर मैं बोलूं तो जैसे कि मान लो आप सड़क पे चल रहे हो एंड आपके पीछे डॉगी पड़ जाए, तो वो इमरजेंसी वाली सिचुएशन है। उस टाइम में आपकी बॉडी को क्या चाहिए, आपकी बॉडी एकदम से भागना स्टार्ट कर देती है। आप उस टाइम पे क्या करोगे, बैठोगे तो नहीं, आप स्पीड में भागना शुरू करोगे। तो उस टाइम पे हमारी बॉडी को ज्यादा कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट्स की जरूरत पड़ती है। तो उस टाइम पे ये एडर्नल ग्लैंड जो है ये अपनी hormones रिलीज करता है ताकि हम उस सिचुएशन को अच्छे से टैकल कर सके। तो हमारी बॉडी के फिर सारे पार्ट्स कोऑर्डिनेट होके चलते हैं। ऐसा तो नहीं होता कि सिर्फ पैर हमारे भाग रहे हैं और मुंह हमारा पीछे या हाथ हमारे स्टेबल हैं, पूरी बॉडी वर्क करती है। क्योंकि ये हार्मोन ब्लड स्ट्रीम में रिलीज होते हैं तो फटाक से ये इनका जो बेनिफिट है वो यही होता है कि ये फटाफट से रिलीज हो जाते हैं एंड बॉडी के हर एक पार्ट तक पहुंच जाते हैं, क्योंकि डायरेक्टली हमारी ब्लड स्ट्रीम में ही रिलीज होते हैं।
तो एड्रेनल ग्लैंड यानी कि हमारा gland of emergency. It regulates heart rate, blood pressure and breathing. तो जैसे मैंने भी बोला कि इमरजेंसी की सिचुएशन में हमें कंट्रोल करने की हमारी यही चीजें होती हैं कि हमें हमारा हार्ट रेट भी क्या है एकदम से बढ़ जाता है जब ऐसी कोई सिचुएशन आती है, ब्लड प्रेशर भी बढ़ जाता है, ब्रीथिंग रेट भी बढ़ जाता है। तो इनको उस टाइम पर रेगुलेट करना किसका काम है? हमारा एड्रेनल ग्लैंड का काम है, जो कि अपनी सिक्रीशंस के थ्रू करता है। तो हमारा हार्ट रेट को रेगुलेट करना, ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करना एंड ब्रीथिंग को रेगुलेट करना, ये सारे फंक्शंस हैं हमारे इमरजेंसी ग्लैंड के, यानी कि एड्रेनल ग्लैंड के। It is released in excitement, anger and other situations. तो जब भी ऐसी कोई सिचुएशंस आती हैं जहाँ पे मैंने भी जैसे बोला कि इमरजेंसी का नाम ले रही हूँ, तो ऐसी कोई सिचुएशन जहाँ पे आप बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो जाते हो या फिर एकदम से बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है, ऐसे ही टाइम पे होता है कि हमारा हार्ट रेट बढ़ जाता है। हम एक्साइटेड होते हैं तो भी क्या हमारा हार्ट रेट सबसे पहले बढ़ता है, गुस्सा आता है तो भी क्या है हमारी बॉडी में आप फील करोगे कि एक अलग ही टाइप की गर्मी होती है। इसीलिए बोलते हैं ना कि कोई गुस्सा होता है तो गर्म क्यों हो रहा है भाई, तो वो गर्म क्यों बोलते हैं? इसीलिए बोलते हैं क्योंकि हमारी बॉडी का ब्लड प्रेशर जो है वो एकदम से इंक्रीज हो जाता है। तो उस इंक्रीज की वजह से जो हीट है वो हमें फील होती है। तो उस टाइम पे इन चीजों को कंट्रोल करना बेसिकली इसके सिक्रीशंस का काम है। तो एक्साइटमेंट, एंगर या फिर कोई भी सिचुएशन आती है, आप कंफ्यूजन में हो, मतलब लाइफ की कोई भी सिचुएशन है, उस टाइम पे जो भी आप डिसीजन लेते हो एंड उस टाइम पे जो आपको रेगुलेट करता है, मेंटेन करता है, वो हमारा एड्रेनल ग्लैंड है एंड इसके सिक्रीशंस है। तो कौन कौन से बेसिकली ये hormones रिलीज करता है? तो it secretes two hormones, adrenaline and corticosteroids. तो ये दो मेन hormones हैं जो कि हमारा एड्रेनल ग्लैंड रिलीज करता है। तो बेसिकली ये हमारे उस टाइम पे heart rate, blood pressure and breathing rate को इंक्रीज करता है। तो इसका भी अगर ये ओवर रिलीज हो जाते हैं, ओवर रिलीज में एक सिचुएशन है, एक डिजीज है, एक सिंड्रोम है जिसका कि नाम है कुशिंग्स सिंड्रोम। तो कुशिंग्स नाम से ये सिंड्रोम है। बेसिकली ये हो जाता है अगर किसी में एड्रेनल ग्लैंड जो है वो प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं कर रहा या फिर ओवर सिक्रीशन वो कर रहा है। तो इसमें बेसिकली होता क्या है, जैसे मैंने अभी बोला कि एड्रेनल ग्लैंड का हमारा काम क्या है, हार्ट बीट को रेगुलेट करना, हमारे ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करना। तो अगर ये ओवर सिक्रीट करता है तो उस टाइम पे क्या है कि हमारा हार्ट रेट जो है वो इंक्रीज हो जाता है, ब्लड प्रेशर भी क्या है इंक्रीज हो जाता है। यानी कि हमारा जो ये अगर ये ओवर रिलीज होते हैं तो यहाँ पे बीपी इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। और अगर ये लो सिक्रीशन कर रहे हैं उस टाइम पे एक सिंड्रोम होता है एडिसन्स डिजीज।
तो एडिसन्स डिजीज है, इसमें क्या है फिर इसका अपोजिट होता है, यहाँ पे बीपी क्या है हमारा लो हो जाता है, स्किन में जो है वो पिगमेंटेशन हो जाती है, बेसिकली ब्रॉन्ज कलर की स्किन हो जाती है एंड ब्लड प्रेशर लो रहने लग जाता है। तो जितने भी hormones यहाँ पे रिलीज हो रहे हैं यानी कि हमारी बॉडी में, उनका प्रॉपर तरीके से एक प्रॉपर क्वांटिटी में रिलीज होना भी यहाँ पे जरूरी है। अगर वो ओवर रिलीज हो जाते हैं तो भी क्या है हमारी बॉडी में उसके कुछ ना कुछ साइड इफेक्ट दिखते हैं। अगर वो लोअर रेट पे सिक्रीट हो रहे हैं तो भी हमारी बॉडी में कुछ ना कुछ कमी यहाँ पे चलती है। तो बेसिकली एड्रेनल ग्लैंड का यहाँ पे फंक्शन आपको यही याद रखना है कि हार्ट रेट से अगर या फिर ब्लड प्रेशर से कुछ भी रिलेटेड है तो यानी कि वो हमारा एड्रेनल ग्लैंड है। Then next है हमारा pancreas. Pancreas it is located in the abdominal cavity behind the stomach. तो यानी कि हमारे एब्डोमेन में बेसिकली लोकेट करता है, हमारी स्टमक है, स्टमक के जस्ट पीछे। बाकी पेनक्रियाज ये hormones के साथ साथ कुछ पेनक्रियाटिक जूस भी रिलीज करता है। कौन से वो आप हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम वाले वीडियो में पढ़ोगे। तो पेनक्रियाज यहाँ पे डाइजेस्टिव जूसेस यानी कि पेनक्रियाटिक जूसेस भी कुछ रिलीज करता है। ये हमारे स्टमक के जस्ट बिहाइंड, उसके जस्ट पीछे सिचुएट करता है, लोकेट करता है। Then it regulates sugar level, glucose level in the blood. तो पेनक्रियाज का यहाँ पे काम क्या है, ये एक हार्मोन रिलीज करता है which is insulin. Insulin जो कि रिस्पॉन्सिबल है हमारी बॉडी में ब्लड में शुगर के लेवल को मेंटेन करने के लिए। तो यहाँ पे पेनक्रियाज का जो मेन फंक्शन है वो क्या है, हमारे शुगर लेवल को मेंटेन करना, ग्लूकोज लेवल को मेंटेन करना हमारे ब्लड में। हमारे ब्लड में शुगर लेवल भी एक प्रॉपर तरीके से होता है, अगर वो बढ़ जाता है तो क्या है डायबिटीज वाली कंडीशन हो जाती है, लो हो जाता है तो भी क्या है हमारी बॉडी में अलग कंडीशन हो जाती है। तो उसको रेगुलेट होना यहाँ पे कंपल्सरी है जो कि हमारा पेनक्रियाज करते हैं। तो these enzymes help to further break down the carbohydrate, proteins and lipids. तो बेसिकली ये सिक्रीट क्या करता है, एंजाइम्स को सिक्रीट करता है जो कि ब्रेक डाउन करते हैं किसका, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स एंड लिपिड्स का। तो ब्रेकडाउन वो वैसे तो जब डाइजेस्टिव सिस्टम वर्क कर रहा है तो ब्रेकडाउन तो उसका तब हो जाता है, लेकिन उसका जो फर्दर ब्रेकडाउन है एंजाइम्स का बेसिकली यहाँ पे काम वो कैटलिस्ट की तरह करते हैं, यानी कि वो मेटाबॉलिज्म के रेट को यानी केमिकल रिएक्शन जो हो रहा है उसके रेट को सडनली इंक्रीज कर देते हैं, लेकिन एंड प्रोडक्ट जो है वो उसका एग्जैक्ट सेम रहता है, उस पर कोई इफेक्ट नहीं डालते। तो एंजाइम्स ये बेसिकली रिलीज करते हैं, फिर वो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन एंड लिपिड के जो मेटाबॉलिज्म है, ब्रेकडाउन है, उसको फर्दर और करता है।
तो ये दो इंपॉर्टेंट hormones रिलीज करता है which is insulin and glucagon. तो दो hormones हो गए यहाँ पे, इंसुलिन जो कि शुगर के लिए रिस्पॉन्सिबल है एंड ग्लूकागन जैसे नाम से ही सजेस्ट हो रहा है ये ग्लूकोज लेवल को मेंटेन करता है। तो ये दो मेन hormones हैं। तो जब भी हम बोलते हैं कि किसी को डायबिटीज है तो डायबिटीज में बेसिकली होता क्या है, डायबिटीज में यही होता है कि इंसुलिन जो है उनका वो प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं कर रहा होता। तो आपने देखा भी होगा कि कुछ लोग होते हैं जिनको बचपन से ही डायबिटीज है, यानी कि बाय बर्थ, तो वो क्या है, वो इंसुलिन के इंजेक्शंस लगाते हैं। आपने देखा होगा कि इंजेक्शंस लगाते रहते हैं वो खाना खाने से पहले, खाना खाने के बाद। तो वो इसीलिए लगाते हैं कि इंसुलिन जो है वो इंसुलिन के इंजेक्शंस होते हैं क्योंकि उनकी बॉडी में इंसुलिन जो है वो रिलीज नहीं हो पाता, सिक्रीट नहीं हो पाता, जिसकी वजह से उनकी बॉडी में जो शुगर का लेवल है ब्लड में वो इंक्रीज हो जाता है। तो उन्हें इंसुलिन के इंजेक्शंस लेने पड़ते हैं क्योंकि इंसुलिन हमें बाहर से उसमें सिक्रीट करना पड़ता है। तो दो hormones insulin and glucagon and its deficiency causes diabetes. तो डायबिटीज वाली कंडीशन बेसिकली यहाँ पे स्टार्ट हो जाती है। तो डायबिटीज मेलाइटस बेसिकली हम बोलते हैं इसे। तो डायबिटीज मेलाइटस होता है जो कि यहाँ पे डायबिटीज जिसे हम बोलते हैं कि शुगर हो गई बॉडी में, तो वो बेसिकली शुगर हो गई, ये बोलते हैं कि शुगर बढ़ गई या शुगर घट गई। तो बेसिकली शुगर बढ़ जाती है, उसे बोलते हैं डायबिटीज मेलाइटस। Then next जो हमारा ग्लैंड है वो है थाइमस। तो थाइमस ग्लैंड है, it is situated at lower neck. तो हमारी लोअर नेक में बेसिकली ये सिचुएट करता है thymus. It secretes thymus hormone that helps in the development of immune system. तो इम्यून सिस्टम यानी कि हमारी बॉडी का सेल्फ डिफेंस सिस्टम। यस, हमारी बॉडी, आपने देखा होगा आपको छोटे मोटे कट लग जाते हैं तो आप इन चीजों को इतना बॉदर भी नहीं करते हो, ध्यान भी नहीं देते हो, वो खुद ही आप देखो तो 2-3 दिन में खुद ही ठीक हो जाते हैं। तो अगर आप अपने पेरेंट्स को भी बोलोगे कि मम्मी मुझे कट लग गया, तो वो भी यही बोलते हैं कि कोई बात नहीं बेटा, हो जाएगा ठीक। वो क्यों? क्योंकि हमारी बॉडी जो है वो सेल्फ डिफेंसिव है, यानी कि वो खुद क्या है, चीजें ठीक भी कर लेती है एंड डिफेंस भी कर लेती है। तो इम्यून सिस्टम बेसिकली रिस्पॉन्सिबल होता है। बोलते हैं कि जो ज्यादा बीमार होता है उनका इम्यून सिस्टम वीक है एंड जो बीमार कम होते हैं उनका इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग है। तो इम्यून सिस्टम बेसिकली कुछ नहीं है, हमारा सेल्फ डिफेंसिव सिस्टम है। तो हमारे इम्यून सिस्टम की डेवलपमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल है यहाँ पे थायमीन हार्मोन, जो कि कौन रिलीज करता है, हमारा थाइमस। तो थाइमस हार्मोन ये रिलीज करता है, इसका इतना ज्यादा कुछ फंक्शन नहीं है, बस इम्यून सिस्टम को डेवलप करना यानी कि स्ट्रॉन्ग बनाना इसका काम है। Then next है हमारा पीनियल ग्लैंड। तो पीनियल ग्लैंड हमारा it is located in brain, तो ये भी हमारे ब्रेन में ही लोकेट करता है एंड ये सिक्रीट क्या करता है, मेलेटोनिन। तो मेलेटोनिन क्या करता है, it regulates wake up sleep cycle of the body. अब ये वेकअप स्लीप साइकिल क्या है, अगर आप रात को सोते हो, ठीक है, आपका एक टाइम फिक्स है। आप कुछ लोग होते हैं कि 11 बजे तक सो जाते हैं, सुबह 5 बजे उठना होता है। अगर आप 3-4 दिन सेम इंटरवल सेम टाइम पे सो रहे हो, सेम टाइम पे उठ रहे हो, ठीक है, then एकदम से क्या होता है, संडे आ जाता है। संडे आ जाता है तो एकदम से क्या होता है, जिस टाइम आप रोज उठते हो उस टाइम आपकी एक बार आंख जरूर खुलती है। सबके साथ होती हैं ये चीजें, क्यों? क्योंकि जो हमारी वेक स्लीप साइकिल है वो यहाँ पे मेंटेन हो रही है, यानी कि हमारी बॉडी को पता लग जाता है कि हमारा सोने का टाइम है, ये हमारा उठने का टाइम है। रात को भी ऐसे होता है कि 11 बजे अगर आपका सोने का टाइम है तो आपको एक बार तो जरूर नींद आएगी, उसके बाद आप भले ही ना सो, उसके बाद आप फिर कितने बजे तक भी जगो, लेकिन एक बार वो चीज होती है, यानी कि हमारी बॉडी हमें याद दिलाती है कि आपका सोने का टाइम हो गया है, आपका उठने का टाइम हो गया है। तो हमारी बॉडी खुद अलार्म है हमारा। तो पीनियल ग्लैंड बेसिकली ये जो हार्मोन रिलीज करता है मेलाटोनिन, ये रेगुलेट करता है हमारी ये वेक स्लीप साइकिल को। तो यानी कि हमारी बॉडी का जो अलार्म है वो कौन सा है, हमारा मेलाटोनिन हार्मोन है जो कि रिलीज करता है पीनियल ग्लैंड। Then next है हमारा ओवरीज, जो कि फीमेल्स में होती हैं। तो ओवरीज ये भी बेसिकली बहुत सारे hormones को रिलीज करती हैं जो कि ज्यादातर रिप्रोडक्टिव ग्रोथ के लिए होते हैं या फिर प्यूबर्टी ग्रोथ के लिए। तो a pair of ovaries is located in each side of uterus. तो हमारे यूट्रस के हर साइड पे, यानी कि दो ओवरीज होती हैं, यानी कि पेयर ऑफ ओवरीज प्रेजेंट होती हैं। It secretes two hormones, तो ये दो मेन hormones रिलीज करती है, which is progesterone and estrogen. तो बेसिकली ये फीमेल hormones हैं, ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ फीमेल्स में ही वर्क करते हैं, प्रेजेंट तो ये मेल्स में भी होते हैं, लेकिन फीमेल्स में ये थोड़ा ज्यादा सिक्रेट होते हैं क्योंकि इनको वहां पे रिप्रोडक्टिव ग्रोथ में पार्ट लेना होता है। तो प्रोजेस्टेरोन एंड एस्ट्रोजन, इनका काम है basically development of female characteristics and reproductive functions. तो रिप्रोडक्शन से ये रिलेटेड है प्रोजेस्टेरोन एंड एस्ट्रोजन, ये है फीमेल्स में। वैसे ही मेल्स में भी होते हैं, which is testes. It is situated in scrotum. तो मेल्स में बेसिकली ये स्क्रोटम में लोकेट करते हैं एंड इनका जो मेन फंक्शन होता है वो बेसिकली मेल कैरेक्टरिस्टिक्स, यानी कि मेल में जो रिप्रोडक्टिव डेवलपमेंट है या फिर मैच्योरिटी से रिलेटेड डेवलपमेंट है उसमें वर्क करना होता है। तो hormones बेसिकली कौन सा होता है यहाँ पे, टेस्टोस्टेरोन। तो टेस्टोस्टेरोन होता है एंड ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ मेल्स में होता है, फीमेल्स में भी होता है, लेकिन फीमेल्स में इसका फंक्शन अलग होता है एंड इतना ज्यादा लंबा में ये रिलीज नहीं होता, लेकिन मेल्स में ये मेलनेस के लिए रिस्पॉन्सिबल है तो उसमें ये थोड़ा ज्यादा रिलीज होता है। तो टेस्टोस्टेरोन जो कि टेस्टिस रिलीज करती हैं, it secretes the male gametes and help in the development of male characteristics. तो मेल कैरेक्टरिस्टिक्स के लिए एंड जो मेल गैमेट को रिलीज करना है वो काम है यहाँ पे टेस्टोस्टेरोन का।
तो ये थे हमारे endocrine glands, उनके फंक्शंस एंड hormones. तो इम्पोर्टेंट है कौन से हार्मोन का क्या फंक्शन है, कौन सा ग्लैंड उनको रिलीज कर रहा है, ये सारे पॉइंट्स अच्छे तरीके से पढ़ लेना। एग्जाम में क्वेश्चंस इससे डायरेक्टली इसी तरीके से पूछे जाते हैं। तो ये थे हमारे endocrine glands एंड एक्सोक्राइन इतने ज्यादा यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि वो डायरेक्टली क्या है डक्ट में रिलीज करते हैं, उनके फंक्शंस इतने ज्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होते हैं, क्योंकि hormones का बेसिक काम यही होता है कि वो फटाफट से रिलीज हो, हमारी ब्लड स्ट्रीम में जाएं, जहां पे उनको वर्क करना है जिस ऑर्गन पे, फटाफट उस टारगेट ऑर्गन तक पहुंचे। तो ये काम हमारे ब्लड स्ट्रीम से ज्यादा बेटर तरीके से होता है। बाकी एक्सोक्राइन ग्लैंड्स हमारे हो गए, जैसे सलाइवरी ग्लैंड्स हो गया, हमारे स्वेट ग्लैंड्स हो गए और हमारा डाइजेस्टिव ग्लैंड हो गया। तो बेसिकली ये ग्लैंड्स हैं जिन्हें हम एक्सोक्राइन ग्लैंड्स कहते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे हम एक और टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching.
Thanks for watching. Do not forget to click the subscribe button and hit the bell icon. Do like, comment and share. See you next time. Subscribe and hit the bell icon.